हेलो दोस्तों, let's crack it के explainer सीरीज़ में आप लोगों का स्वागत है। और यहाँ पर एक टर्म न्यूज़ में आई, Currency chest. तो हम इस Currency chest टर्म के बारे में जानेंगे कि ये होता क्या है, ठीक है। बेसिकली हुआ क्या है, क्यों न्यूज़ में आई, वो इसलिए न्यूज़ में आई क्योंकि एक्सिस बैंक के Currency chest से उसके सिक्योरिटी गार्ड ने चार करोड़ रुपए चुरा लिए। अब हमारे लिए ये जानना जरूरी नहीं है कि कैसे चुराए, हमारे लिए ये जानना जरूरी नहीं है कि उसका नाम क्या है, ठीक है। हमारे लिए जानना जरूरी है कि Currency chest क्या होती है और इसको गवर्न कौन करता है, मैनेज कौन करता है और इसके लिए क्या क्या रूल्स दो तीन लाइन में आपको पता होने चाहिए। और ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं खींचेगी, ठीक है। इकोनॉमी के इश्यूज़ के अंदर ये चीज़ें कवर होती हैं। तो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि चीज़ें क्या होती हैं। देखिए, सबसे पहले ये समझिए कि नोट हैं या फिर कॉइन्स हैं, वो basically note press note pressing machine के द्वारा नोट्स प्रेस होते होंगे, फिर कॉइन अपनी मिंट्स के द्वारा कॉइन के कॉइन कॉइन बनाए जाते होंगे, ठीक है। तो वो जो कॉइन बने या नोट बने उनको भेजा जाता है Currency chest और स्मॉल कॉइन डिपो के अंदर, ठीक है जी। तो ये जो यहाँ पर छप करके आए या बन करके आए, इनको भेजा जाता है Currency chest या स्मॉल कॉइन्स डिपो के अंदर, ओके। फिर यहाँ से क्या होता है, यहाँ से अलग-अलग बैंकों को जिसको भी ज़रूरत है उनको यहाँ पर कॉइन्स या करेंसी भेज दी जाती है। अच्छा, अब यहाँ पर अगर आप देखें तो ये प्रोसेस एक जनरल तरीका है कि किस तरीके से करेंसी ऊपर से प्रिंट होकर के या कॉइन्स ऊपर से मिंट होकर के नीचे बैंक की ब्रांचेस तक पहुँचते हैं। बीच में अगर आप देखें तो Currency chest और स्मॉल कॉइन डिपो का अपना योगदान हो जाता है, क्योंकि वो उसको सिक्योरिटी प्रोवाइड करने के लिए और जगह जगह डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए काम में आ जाते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो इस समय लगभग चार हज़ार के करीब हमारे पास करेंसी डिपॉजिट हैं और लगभग सैंतीस सौ के करीब यहाँ पर ऐसी बैंक ब्रांचेज हैं जो स्मॉल कॉइन डिपो के रूप में वर्क कर रही हैं। तो हमारे लिए जानना जरूरी है कि करेंसी, Currency chest क्या होते हैं। देखिए, ये एक रूम है, ठीक है। इस रूम के अंदर, ये एक बैंक के अंदर का रूम है, हम इसको प्रेमाइस कह सकते हैं या बैंक का सिक्योरिटी रूम कह सकते हैं। इसके अंदर दो एरिया होंगे। पहला एरिया जहाँ पर ये लोग आरबीआई का पैसा रखेंगे, ठीक है, जो पैसा ऊपर से आरबीआई के द्वारा आया है वो पैसा रखेंगे। दूसरा एरिया होगा जहाँ पर जो बैंक वाले अपना पैसा रखेंगे सिक्योरिटी के रूप पे। ये पूरा का पूरा रूम सिक्योरिटी रूम है, ठीक है, बैंक वाले अपना पैसा रखेंगे, ओके। तो ये देखिए, ये जो आरबीआई वाला पैसा जिस एरिया में रखा, जिस लोकर में रखा, जिस आपकी जगह पर रखा, उसको कहा जाता है Currency chest. याद रखिएगा इस चीज़ को, बिल्कुल क्लियर हो जाना चाहिए। सारा मिलाकर के Currency chest नहीं कहा जाता, सिर्फ आरबीआई वाला पैसा जो है वो Currency chest कहा जाता है, ओके। जो बैंक वाला है वो अपना अलग रखा जाता है और उसमें से बैंक अपना खर्चा जो है यहाँ पर चलाते हैं, बैंक को जो भी कुछ देना होता है वो, ठीक है, अपने कस्टमर को जो डिपॉजिट आया वो सब यहाँ रखा जाता है। इसमें आप छेड़खानी नहीं कर सकते जो आरबीआई वाला पैसा है। देखिए तो क्या होती है currency chest. Currency chest is a place where the RBI, Reserve Bank of India, stocks the money meant for bank and ATM. तो यहाँ जो आपका आरबीआई वाला एरिया है, यहाँ पर बेसिकली आरबीआई अपना पैसा डिफरेंट डिफरेंट बैंक्स में यहाँ पर रखती है ताकि दूसरे बैंक को ज़रूरत है, किसी पास के एटीएम को ज़रूरत है, ठीक है, उनको यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट किया जा सके आसानी से। हर बैंक के अंदर आरबीआई chest Currency chest नहीं होती, इस चीज़ को भी ध्यान रखना, क्योंकि उसके लिए सर्टेन गाइडलाइंस हैं कि आपके बैंक में क्या क्या सुविधा होनी चाहिए। क्या पता बैंक में जगह ही ना हो, ठीक है, क्या पता बैंक के, के चारों तरफ सिक्योरिटी ना हो, ओके, तो ये ऐसा नहीं है, ठीक है। तो बैंक को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, एटीएम को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए आरबीआई अपनी मनी को Currency chest के अंदर रखते हैं। ये एक प्लेस हो गया। These chest are usually situated on the premises of the different banks. तो अलग अलग बैंक की जगहों पर ये जो हैं यहाँ पर बना दिए जाते हैं, Currency chest बना दी जाती हैं और लेकिन एडमिनिस्टर की जाती हैं आरबीआई के द्वारा। तो याद रखिए, ना ही सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, ना ही बैंक के द्वारा, ये आरबीआई के द्वारा ही एडमिनिस्टर की जाती हैं। रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ द आरबीआई समय समय पर आते हैं, इन इंस्पेक्ट करते हैं कि Currency chest में जो मनी है वो बिल्कुल सही है, उतनी ही मात्रा में है जितनी मात्रा में बताया गया था, किसी तरह का सिक्योरिटी इशू तो नहीं है, कैमराज चालू हैं या नहीं है, ओके, और फिर अपडेट करते रहते हैं अपने सीनियर ऑफिसर्स को। ये देखिए, the money present in the currency chest belongs to the RBI. तो सिंपल सा पॉइंट ये तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि Currency chest के अंदर जो भी मनी होगा वो आरबीआई से बिलोंग करेगा। अब जो ये एक्सिस बैंक वाले बंदे ने, सिक्योरिटी गार्ड ने वो मनी चुराया है, वो मनी आरबीआई से बिलोंग करता था, उसमें बैंक का नुकसान नहीं है, आरबीआई का नुकसान है, बट इसकी भरपाई बैंक को ही करनी पड़ेगी। And the money kept in the strong room outside the currency chest belongs to the bank. तो इस Currency chest जो कि आरबीआई की थी, इससे बाहर जितना भी पैसा होगा वो सारा बैंक का अपना होगा। Before sanctioning the currency chest, bank गया, बैंक बोला हमें Currency chest सैंक्शन कर दो, तो आरबीआई के पर्सनल्स इंस्पेक्ट करेंगे कि उस बैंक के पास ऐसी जगह भी है, सुविधा भी है या नहीं, खामखा ही ये यहाँ पर सिक्योरिटी ये का इशू बेसिकली बना हुआ है और Currency chest मांगने के लिए आ गया, ठीक है। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। दूसरा, Who is the loss recovered in case of a crime resulting in the loss of cash. अगर आरबीआई की जो Currency chest है वहाँ से पैसा चोरी हो जाता है तो फिर बेसिकली उसकी भरपाई कौन करेगा। As per the set guidelines, the bank in which the currency chest is situated is liable to fulfil the loss of the currency chest. हालांकि डायरेक्ट तो यहाँ पर जो बैंक है, Axis bank in our case, तो उसका तो नुकसान नहीं हुआ, लेकिन उसको यहाँ पर भरपाई करनी पड़ेगी उसकी। What is the security arrangement for the chest? The security of the currency chest is the subject of the bank in which chest are situated. तो सिक्योरिटी प्रोवाइड करना भी उस बैंक का काम है, ठीक है। The RBI reimburse the security expenses to the bank as per the set norms, लेकिन जो उसके लिए पैसा है वो आरबीआई भेजती है, ठीक है। तो सिक्योरिटी को मेंटेन करना बैंक का काम है और उसके लिए पैसा आरबीआई भेजती है। तो ये आ, सिर्फ इतनी ही चीज़ें थी जो कि आपको पता होनी चाहिए कि क्या होता है currency chest for the UPSC.
and PCS purpose only. Okay, तो इससे ज़्यादा आपको इसके अंदर कुछ भी जानने की ज़रूरत नहीं है, ना ही कोई गाइडलाइंस जानने की ज़रूरत है कि किस तरीके की गाइडलाइंस यहाँ पर लागू हैं, नहीं। सिर्फ ये दो स्लाइडें काफ़ी थी और ये, अ, जो है आपको समझाने के लिए यहाँ पर डाला गया था। और ये, अ, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट इमेज है, इसको, अ, आप एक दो बार और देखिएगा, ठीक है। तो, अ, इसी के साथ, अ, वीडियो अंत होती है और thanks for watching, take care.